नमस्कार, apka akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. क्या इंदिरा गांधी को चामुंडा देवी का श्राप लगा था? और आपको मालूम होगा चामुंडा देवी का मंदिर कहाँ पर है। बड़ा सिद्ध मंदिर है, देवी का मंदिर है, और वो है हिमाचल प्रदेश के पालमपुर ज़िले में है और बहुत दूर दूर से लोग दर्शन के लिए जाते हैं। इंदिरा गांधी भी जाने वाली थी 22 जून 1980 को। कार्यक्रम बन गया था सारा, प्रधानमंत्री थी उस समय, तो प्रधानमंत्री का कार्यक्रम था तो जाहिर है कि बड़े पैमाने पर तैयारी थी। वहाँ उस समय हिमाचल के मुख्यमंत्री थे रामलाल, उनका पूरा मंत्रिमंडल कैंप कर रहा था पालमपुर में प्रधानमंत्री के स्वागत के लिए। सारी तैयारियां हो चुकी थी, पुजारी पूजा पाठ की सारी तैयारी कर चुके थे कि किसी भी समय प्रधानमंत्री का आगमन हो सकता है। ऐसे में खबर आई कि किन्हीं कारणों से प्रधानमंत्री का कार्यक्रम रद्द हो गया है, वो बाद में आएंगी। ये खबर जाहिर है राजनीतिक लोगों तक पहुंची, मुख्यमंत्री मंत्रियों तक, तो उनमें तो निराशा हुई, लेकिन सबसे ज़्यादा असर हुआ इसका जो पुजारी थे मंदिर के, बहुत गुस्से में आ गए। उन्होंने कहा, जाके इंदिरा से कह दो कि ये चामुंडा देवी है, कोई सामान्य व्यक्ति अगर तय करे आने का, दर्शन करने का, ना आ पाए तो माता उसे माफ़ कर देती हैं, क्षमा कर देती हैं। लेकिन अगर राजा यानी शासक अगर इस तरह से अवमानना करे देवी की, तो देवी कभी क्षमा नहीं करती है। ये बात उन्होंने कही। इस पूरी यात्रा का, पूजा पाठ का जो आयोजन था वो अनिल बाली ने किया था। अब आप कहेंगे अनिल बाली कौन है? अनिल बाली भतीजे हैं कपिल मोहन के। अब कपिल मोहन कौन है? तो कपिल मोहन मिकिंस का नाम ज़रूर आपने सुना होगा। बियर बनाने वाली बहुत बड़ी कंपनी एक समय हुआ करती थी और उसके अस्पताल वगैरह भी हैं। उसके मालिक जो कपिल मोहन थे उनके भतीजे थे और कपिल मोहन के इंदिरा गांधी से बड़े अच्छे संबंध थे और अनिल बाली के भी। अनिल बाली एक तरह से उनके अघोषित या कहें अनौपचारिक सलाहकार की की भी भूमिका में थे। वहाँ से वो भागते हुए दिल्ली आए। ये खबर मिलने के बाद और 23 जून 1980 की सुबह यानी अगले दिन विमान दुर्घटना में संजय गांधी की मौत हो गई। अनिल बाली जब पहुंचे इंदिरा जी के पास, तब वो संजय गांधी के पार्थिव शरीर के पास बैठी हुई थी।
अनिल बाली उनके बगल में गए तो उन्होंने पूछा, क्या इसका कोई संबंध चामुंडा देवी के दर्शन से भी जुड़ा हुआ है? अनिल बाली के पास जाहिर है कोई जवाब नहीं था। अब आप, आप कहेंगे कि ये सब कहाँ से बता रहे हैं, तो वरिष्ठ पत्रकार और इंडियन एक्सप्रेस की कॉलमनिस्ट, रेगुलर कॉलम लिखती हैं, लंबे समय तक पॉलिटिकल एडिटर रही हैं इंडियन एक्सप्रेस में, नीरजा चौधरी, उनकी किताब आ रही है हाउ प्राइम मिनिस्टर्स डिसाइड। उसमें छः प्रधानमंत्रियों के का जिक्र उन्होंने किया है, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, पीवी नरसिम्हा राव, अटल बिहारी वाजपेयी और डॉक्टर मनमोहन सिंह। इनके, इनके बारे में उन्होंने बताया है कि कैसे, किस तरह से फैसले लेते थे, कौन से फैसले लिए उन्होंने। तो इसके बारे में किताब में विस्तार से, किताब अभी मार्केट में आई नहीं है, उसके कुछ अंश छपे हैं इंडियन एक्सप्रेस में, उसके आधार पर बता रहा हूँ। तो ये, ये घटना हो गई। उसके बाद 13 दिसंबर 1980 को इंदिरा गांधी पालमपुर गईं चामुंडा देवी के दर्शन करने, और दर्शन करने गईं तो जब पूर्णाहुति के लिए मंत्रोच्चार का समय आया तो पुजारी के हाथ कांपने लगे। ये नीरजा चौधरी ने लिखा है इसी तरह से। पुजारी ने कहा कि इंदिरा गांधी जिस तरह से मंत्रोच्चार कर रही थी उसको देखकर मतलब वो पुजारी जो है एक तरह से दंग रह गया कि वो इतना शुद्ध, इतना त्रुटिहीन था उनका, उनका जो है उच्चारण, मंत्रों का उच्चारण। उसके बाद जब वो गर्भगृह में मत्था टेकने गई तो काली की जो भंगिमाएं बनती हैं उनको जिस तरह से किया, और उसके बाद वहाँ गर्भगृह में बैठकर इंदिरा गांधी बहुत देर तक रोती रही, सिर्फ रोती रही। देखिए, बड़े से बड़ा शासक जब ईश्वर की शरण में जाता है तब वो अपने को दो तरह की परिस्थितियाँ होती हैं। एक बड़ा असहाय महसूस करता है, जो इंदिरा गांधी ने उस समय किया होगा। उनके मन में ये आजीवन पछतावा रहा होगा कि अगर वो उस दिन कार्यक्रम रद्द न करती तो शायद उनका छोटा बेटा जीवित होता, उनके साथ होता। लेकिन पछतावा जो है वो परिस्थिति को, वास्तविकता को बदलता तो नहीं है। एक और बात का उन्होंने जिक्र किया है कि इंदिरा गांधी से उन्होंने लिखा है कि इस इमरजेंसी के दौरान राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने संपर्क करने की कोशिश की, नहीं मिली। लेकिन मेरी जानकारी ये है कि इमरजेंसी जब उठी उसके बाद इंदिरा गांधी, जब जनता पार्टी बनने की बातचीत हो रही थी, तब इंदिरा गांधी ने संपर्क किया था बाला साहब देवरस से और ये ऑफ़र दिया था, ये कहा था कि आप लोग इस जनता पार्टी में, यानी जनसंघ इस जनता पार्टी में शामिल ना हो, इसके बदले वो संघ पर जो प्रतिबंध लगा है वो हटा लेंगी। संघ ने साफ इनकार कर दिया कि ऐसा संभव नहीं है।
लेकिन किताब में जो लिखा है कि इंदिरा गांधी ने उसके बाद, इंदिरा गांधी ने 1980 में प्रधानमंत्री बनने के बाद और संजय गांधी की मौत और राजीव गांधी के पार्टी में शामिल होने, महामंत्री बनने के बाद लिखा है बयासी से चौरासी के बीच में उन्होंने राजीव गांधी से कहा संघ से संपर्क करने के लिए। इस संपर्क में फिर काम आए कपिल मोहन। कपिल मोहन ने उनकी मुलाकात कराई राजीव गांधी की भाऊराव देवरस से। आपको पता होगा भाऊराव देवरस बाला साहब देवरस के भाई थे छोटे, और वो संघ में भाजपा का प्रभार था उनके पास। अब क्या बात हुई ये किताब में नहीं लिखा है। ये बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि उन दोनों के बीच में बातचीत क्या हुई, लेकिन कुल मिलाकर राजीव गांधी की भाऊराव देवरस से चार मुलाकातें हुई। दो मुलाकातें पूसा रोड पर कपिल मोहन के घर पर हुई, तीसरी मुलाकात अनिल बाली के घर पर फ्रेंड्स कॉलोनी में हुई, और चौथी मुलाकात जब वो प्रधानमंत्री पद से हट गए तब मुलाकात हुई दस जनपथ में। लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात जो किताब में लिखी है, उससे इस समय कांग्रेस का जो रुख है संघ के प्रति, ख़ास तौर से राहुल गांधी का, उसका पता चलता है। और इस सारे आयोजन में, इस सारे सारी व्यवस्था में संघ से बातचीत और इसमें जो है सबसे ज़्यादा इंस्ट्रूमेंटल थे इंदिरा गांधी के राजनीतिक सलाहकार उस समय एम एल फोतेदार। इंदिरा गांधी ने फोतेदार को बुलाया और उनसे कहा कि आप राजीव को कहिए कि वो संघ से मुलाकात की बातचीत जो है वो डाइनिंग टेबल पर न किया करें, क्योंकि इंदिरा गांधी को पता था कि सोनिया गांधी को ये पसंद नहीं है। अब इससे अंदाज़ा लगाइए कि सोनिया गांधी के मन में संघ के प्रति क्या भाव शुरू से था और उसका असर अब राहुल गांधी पर दिखाई देता है। तो वो वो जो आया है संघ के प्रति इतनी घृणा का भाव राहुल गांधी के मन में, वो माँ की तरफ से आया है, पिता की ओर से या दादी की ओर से नहीं आया है। दादी संघ का, जनसंघ का विरोध करती रही, भाजपा का विरोध करती रही अपने पूरे पूरे जीवन में राजनीतिक रूप से, लेकिन एक एक कम्युनिकेशन चैनल हमेशा खुला रखा जो अब बंद हो चुका है। अब मुझे नहीं लगता कि आज की जो कांग्रेस है और उसका राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ से कोई कोई कम्युनिकेशन है, कोई संवाद है। राजीव गांधी प्रधानमंत्री बन गए, उसके बाद उनकी संघ के नेताओं से या भाऊराव देवरस से मुलाकात का कोई जिक्र नहीं है इस किताब में कि कोई मुलाकात हुई या नहीं, लेकिन वो संपर्क में थे दोनों, ये बात कही गई है। और उसमें एक और घटना का जिक्र किया गया है कि रामानंद सागर का जो सीरियल था रामायण, दूरदर्शन में उसमें अड़ंगा लग रहा था, फंस रहा था, उसको पास नहीं किया जा रहा था।
तब उसके उस समय जो है संघ के लोगों ने संपर्क किया राजीव गांधी से कि इसमें मदद कीजिए। उस समय H K L Bhagat information and broadcasting minister थे। उनसे राजीव गांधी ने कहा कि संघ के लोगों की रिक्वेस्ट है कि इस सीरियल को पास कर दिया जाए, चलने दिया जाए इस सीरियल। एच के एल भगत ने कहा कि ये बहुत गलत कर रहे हैं आप। उन्होंने कहा कि अगर ये सीरियल चलेगा तो विश्व हिंदू परिषद और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का जो राम जन्मभूमि का आंदोलन है उसमें उनको मदद मिलेगी और अल्टीमेटली हमको नुकसान होगा। लेकिन राजीव गांधी ने उनकी बात को नहीं सुना और रामायण सीरियल प्रसारित हुआ दूरदर्शन पर, ये तो हम सब लोगों को मालूम है। तो ये तो इंदिरा गांधी और राजीव गांधी की बात हुई। एक प्राइम मिनिस्टर की और बात करके बात ख़त्म करूँगा, वो है पीवी नरसिम्हा राव। पीवी नरसिम्हा राव ने जब ये विवादित ढांचा गिर गया तो निखिल चक्रवर्ती, वरिष्ठ पत्रकार और बुद्धिजीवी लेखक, उनसे मिलने गए। तो उनसे उन्होंने ऐसे ही मजाक में कहा कि सुना कि जब ढांचा गिर रहा था तो आप उस समय पूजा कर रहे थे। तो नरसिम्हा राव का जवाब था कि आपको शायद पता नहीं है, मैं पूरी तरह से राजनीतिक हूँ, सिर्फ राजनीति करता हूँ, शुरू से लेकर आज तक, आज भी। उन्होंने कहा जो हुआ बहुत अच्छा हुआ, मैंने इसके जरिए भारतीय जनता पार्टी की मंदिर की पूरी राजनीति ख़त्म कर दी है। अब इस तरह की बातों के संदेह तो इस तरह का कि कुछ कुछ बातें छनकर आती रही हैं, संदेह होता रहा है, लेकिन कोई फर्स्ट हैंड अकाउंट जो है किसी ने बताया हो, जो उनसे सीधे मिला हो और बताया हो, ये लेखक को, नीरजा चौधरी को निखिल चक्रवर्ती ने बताया, उसके आधार पर उन्होंने लिखा है। और एक और बात जो जो उस समय अखबारों में, पत्रिकाओं में आई थी, वो ये कि नरसिम्हा राव ने कहा था, शायद सार्वजनिक रूप से भी कहा था कि हम बीजेपी से लड़ सकते हैं लेकिन भगवान राम से नहीं लड़ सकते। तो उसका उसका एक और जिक्र है उत्तर प्रदेश के चुनाव का, वो फिर कभी करूँगा या अभी उसका भी जिक्र कर देते हैं। 1993 का विधानसभा का चुनाव होने वाला था। उससे पहले उत्तर प्रदेश के जितने विधायक थे कांग्रेस के, विधान परिषद के सदस्य, संसद सदस्य और जो वरिष्ठ नेता थे, उनकी एक बैठक बुलाई नरसिम्हा राव ने। और ये ये बैठक हुई दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में, 1992 में, जब विवाद चल रहा था, कार सेवा की घोषणा हो चुकी थी और ये चल रहा था, हाई कोर्ट में सुनवाई हो चुकी थी, जो ज़मीन का अधिग्रहण किया था कल्याण सिंह की सरकार ने। हाई कोर्ट ने फैसला रिजर्व रख लिया था, फैसला सुनाया नहीं। संघ को, विश्व हिंदू परिषद को और भाजपा को, तीनों को ये उम्मीद थी कि भाई फैसला आ जाएगा तो स्थिति साफ हो जाएगी। उनको था कि फैसला या तो होगा कि ज़मीन अधिग्रहण सही है, कानूनी रूप से वैध है, या कानून सम्मत नहीं है, इसलिए उसको जो है रद्द कर दिया जाएगा। यही दो फैसले हो सकते हैं।
तो अगर अगर वैध ठहराया जाएगा तो जो जो ज़मीन अधिग्रहण की गई है उस पर निर्माण शुरू होगा उससे। अगर उसको हाई कोर्ट अधिग्रहण को रद्द कर देता है तो विश्व हिंदू परिषद के पास जो ज़मीन है वहाँ पर उस पर निर्माण शुरू होगा। दोनों हा, हालत में कार सेवा शुरू होगी। नरसिम्हा राव इस, भी इस बात को समझते थे, इसलिए उन्होंने फैसला आने नहीं दिया और 3 दिसंबर तक इस मामले को लटका कर रखा कि बातचीत कर रहे। बीजेपी का प्रस्ताव था कि केंद्र और राज्य सरकार दोनों मिलकर हाई कोर्ट से अपील करें कि वो फैसला जो है सुना दें। ये किया नहीं नरसिम्हा राव ने। और कांग्रेस के नेताओं की, उत्तर प्रदेश के नेताओं की बैठक में कहा कि मैं ऐसा इंतज़ाम कर रहा हूँ कि आपको आने वाले कई चुनाव घर बैठे जीतने का मौका मिलेगा, कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। तो उनको लगता था कि ये ढांचा गिरेगा, उसके बाद बीजेपी ख़त्म हो जाएगी, उसका आंदोलन ख़त्म हो जाएगा, उसकी क्रेडिबिलिटी ख़त्म हो जाएगी। तो यही बात उन्होंने निखिल चक्रवर्ती से कही कि मैंने बीजेपी की पूरी जो है ये राजनीति राम मंदिर वाली ख़त्म कर दी है। लेकिन नरसिम्हा राव चाहते थे कि जहाँ पर वो विवादित ढांचा था वहाँ पर राम मंदिर बने। और ये ये तो सार्वजनिक जानकारी है कि उन्होंने ट्रस्ट का गठन कराने की कोशिश की, बल्कि ट्रस्ट बना भी। वो वो शंकराचार्य स्वरूपानंद सरस्वती की अध्यक्षता में एक एक ट्रस्ट बना, लेकिन उस वो ट्रस्ट कभी जो है वो एक तरह से लोगों के बीच में मान्यता या संतों के बीच में उसको मान्यता मिल नहीं पाई और वो हुआ नहीं। नरसिम्हा राव इस स्थिति में भी नहीं थे कांग्रेस कि उस आंदोलन का श्रेय खुद ले सके, इसलिए ऐसा हो नहीं सका। तो किताब इंटरेस्टिंग है, मतलब इतना पढ़ने से जितना इंडियन एक्सप्रेस में इसके बारे में छपा है उससे लगता है कि इसमें काफ़ी एनेक्डोट्स हैं, काफ़ी ऐसी अंदर की बातें हैं जो या तो कम पता है या केवल चर्चा अफवाह के रूप में पता थी, उनकी पुष्टि होती है और कुछ कई नई बातें भी अगर पूरी किताब जब पढ़ी जाएगी तब पता चलेगा कि कई नई बातें भी होंगी। नीरजा चौधरी बहुत कुशल राजनीतिक संवाददाता हैं, राजनीति को समझती हैं, राजनीति को बड़े करीब से कवर किया है, लंबे समय से किया है, नेताओं से संपर्क रहे हैं, तो इसलिए उनके पास जानकारी का खजाना होगा, ये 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 मानने में कोई हर्ज नहीं है। तो इसलिए किताब का इंतज़ार करना चाहिए कि किताब आए बाज़ार में तो फिर और जानकारी मिलेगी। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।